हेलो बच्चों, आज हम कराने वाले हैं बहुत ही प्यारा chapter of I C S E class eighth, जिसका नाम है direct and inverse variation. तो बच्चों ये बहुत ही प्यारा चैप्टर है और ये ना आपके डेली लाइफ में बहुत काम आने वाला है, तो इसको बहुत प्यार से देखिएगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों जब ये चैप्टर आता है ना direct and inverse variation, सबसे पहले तो मेरे दिमाग में एक चीज आ रही है इस लाइन को पढ़ के, direct and inverse variation को पढ़ के एक चीज मेरे दिमाग में आ रही है कि what is variation, ये वेरिएशन होता क्या है, what is this, what is variation. Variation क्या होता है? कोई भी चेंज, राइट, कोई भी चेंज, कोई हम क्या क्या कहते हैं, वेरिएशन कहते हैं। Let suppose एक एग्जांपल ले लेता हूं मैं, और एग्जांपल से मैं आपको बहुत अच्छे से बताने वाला हूं कि भाई एक पेन है, राइट, एक पेन है जो कि कितने रुपए का है, let suppose वो है पांच रुपए का। एक पेन है जिसकी कॉस्ट कितनी है, फाइव रुपीज। तो ऐसी सिमिलर पेन अगर मैं बोलूं, ऐसी सिमिलर दो पेन कितने रुपए के होंगे, तो ऑब्वियस सी बात है अगर एक पेन पांच रुपए का है तो दो पेन कितने के होंगे, टेन रुपीज के, राइट। तो मैंने क्या किया, जितनी क्वांटिटी थी उससे रुपीज को मल्टीप्लाई कर दिया, सो मेरे पे कितना आ गया आंसर, टेन आ गया। ऐसी इसी को क्या बोला जाता है, चेंज, जो चेंज हो रहा है ना। जैसे कि मैं बोल रहा हूं कि भाई आ, एक काउ है, एक गाय है, ठीक है, और वो एक फील्ड को let suppose कर लो दो दिन में खत्म कर देती है, टू डेज लग रहे हैं उसको पूरे फील्ड को साफ करने, मतलब जो घास वो खाएगी, ग्रास खाएगी, उसको दो दिन में कर देती है वो साफ, है ना। ऐसे अगर मैं दो काउ कर दूंगा तो वो कितने दिन में करेगी, है ना। अब ये जो ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, यही क्या होते हैं मेरे वेरिएशन, यही क्या है मेरे वेरिएशंस हो रहे हैं कि भाई इतना पेन इतने का, इतना गाय इतने में कर रही है, तो यही क्या होती है मेरे वेरिएशंस होते हैं, राइट। तो अब हम करने वाले हैं, ठीक है। अब वेरिएशंस कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, ये कितने टाइप्स के होते हैं, तो ये जो वेरिएशंस होते हैं बेसिकली टू टाइप्स के होते हैं। कितने टाइप्स के? टू टाइप्स के। मैं यहाँ लिख देता हूँ टू टाइप्स ऑफ वेरिएशंस, और इसको बहुत ही प्यार से अच्छे से देखना है हमने, ठीक है। पहला जो टाइप है उसको बोलते हैं डायरेक्ट। अब ये डायरेक्ट है, ठीक है, डायरेक्ट वेरिएशन, ठीक है। और जो सेकंड टाइप है उसको हम बोलते हैं inverse variation, ठीक है, तो ये टू टाइप्स के होते हैं वेरिएशंस, एक होता है डायरेक्ट वेरिएशन और एक होता है हमारा इनवर्स वेरिएशन। अब हम पहले क्या करेंगे, डायरेक्ट को अच्छे से पढ़ेंगे, फिर हम इनवर्स को अच्छे से पढ़ेंगे और इसके एग्जाम्पल्स के साथ मैं इसको आपको पूरा अच्छे से डिटेल्ड नॉलेज देने वाला हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले हम करते हैं डायरेक्ट वेरिएशन। तो बच्चों अब हम करने वाले हैं कि डायरेक्ट वेरिएशन होता क्या है, what is direct variation. अब डायरेक्ट वेरिएशन से पहले हम इसको मैं बहुत अच्छे से एग्जाम्पल्स के साथ बताने से पहले पहले इसका स्टेटमेंट देख लेते हैं कि ये बोलता क्या है। What is direct variation. अगर मैं बोलूं if the increase in one quantity, if the increase in one quantity causes the increase in other quantity, इसका मतलब क्या कि अगर किसी भी क्वांटिटी में, कोई भी क्वांटिटी अगर उसमें इंक्रीज होता है तो दूसरी वाली जो उसकी क्वांटिटी होगी उसमें भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। और we can say और we can say if the decrease in one quantity causes the decrease in another या other quantity, right। इसका मतलब क्या बच्चों, इसका मतलब ये कि भाई अगर कोई भी चीज, let suppose अगर कोई भी चीज, कोई भी क्वांटिटी अगर इंक्रीज होती है तो ये कॉज करेगी दूसरी क्वांटिटी भी इंक्रीज होगी, और अगर कोई क्वांटिटी डिक्रीज हो रही है तो दूसरी वाली क्वांटिटी भी डिक्रीज होगी। इसी को क्या बोला जाता है बच्चों, डायरेक्ट वेरिएशन। क्या बोला जाता है, डायरेक्ट वेरिएशन। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको भी आप नोट करिएगा कि जो इसके रेशियोज होते हैं, जो रेशियोज होते हैं ये सेम होने वाले हैं। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप एक बार से ये जो जहां मैं स्टार लगाऊंगा ये आप राइट डाउन करते रहना, ठीक है, अपनी कॉपी में, कि जो डायरेक्ट वेरिएशन में होगा वहां पे रेशियोज जो होने वाले हैं हमेशा दोनों क्वांटिटीज के वो हमेशा सेम रहने वाले हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए इसका एक बेस्ट एग्जांपल देता हूं मैं यहाँ पे कि अगर एक पेन पांच रुपए का है, कितने रुपए का, पांच रुपए का, तो दो पेन कितने रुपए के होंगे? ऑब्वियस सी बात है, देखो अगर क्वांटिटी में बढ़ा रहा हूं तो भाई पैसा, एक पेन की कीमत पांच रुपए, तो दो को पेन की कीमत कितनी होगी? ऑब्वियस सी बात है, क्वांटिटी मैंने बढ़ाई तो पैसा भी यहाँ पे बढ़ेगा, ऑब्वियस सी बात है, है ना। अब मैं बोलूंगा भाई अगर तीन पेन की कीमत, तीन पेन की कीमत फिर कितनी होगी, तो ऑब्वियस सी बात है जितनी भी यहाँ पे होगी, जैसे यहाँ पे टेन रुपीज होगी लेट सपोज, तो यहाँ पे तीन पेन की कीमत फिर फिफ्टीन रुपीज़ हो जाएगी। तो ये क्या हो रहा है, देखो जैसे जैसे मैं पेन बढ़ा रहा हूँ तो कीमतें भी बढ़ रही है। तो इसी को क्या बोला जाता है, डायरेक्ट वेरिएशन, राइट। इसी को क्या बोला जाएगा, डायरेक्ट वेरिएशन। तो I hope आपके समझ में आया होगा। इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, ठीक है। कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको इस पर कराता हूँ और इस पे बहुत इंपॉर्टेंट जितने सारे एग्जाम्पल्स है सारे मैं आपको क्लियर करवा दूंगा, ठीक है। और ये रेशियो सेम कैसे होते हैं ये भी मैं आपको मैं बहुत अच्छे से बताने वाला हूँ, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं इसको भी। बच्चों देखो यहाँ पे एग्जाम्पल देखते हैं। सबसे पहले ये बोल रहा है कि भाई एक पेन की कीमत अगर पाँच रुपये है तो दो पेन की कीमत कितनी होगी। सबसे पहले तो ये पता करना होता है कि ये डायरेक्ट का है कि इनवर्स का है। ऑब्वियस सी बात है, एक पेन की पाँच है तो दो पेन की ऑब्वियस सी बात है पाँच रुपये से ज़्यादा ही होने वाली है, ठीक है। तो अगर एक पेन की कीमत पाँच रुपये है तो दो पेन की ज़्यादा होने वाली है। तो ये सबसे पहले मैं क्या करूंगा, ऐसे क्वेश्चन जब आते हैं तो सबसे पहले पता करो कि डायरेक्ट का है कि इनवर्स का है। तो ये डायरेक्ट का है, ठीक है, डायरेक्ट वेरिएशन का है, डीवी का है। तो याद रखना डीवी में, डायरेक्ट वेरिएशन में हमेशा एक क्वांटिटी और दूसरी क्वांटिटी अपॉन में आती है। तो जैसे पेन है और रुपीज है, तो देखो पेन और रुपीज, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया वन अपॉन फाइव, फिर लिखूंगा मैं equals to two upon x. क्या लिखूंगा, टू अपॉन एक्स, राइट। ये मैंने क्यों किया, मैंने आपको बताया था कि ये सेम रेशियो में आने चाहिए, ठीक है, और रेशियो जो होते हैं वो हमेशा सेम होने चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, अब यहाँ से देखिए वन अपॉन फाइव मैंने कर दिया, ये इसके साथ था तो मैंने वन अपॉन फाइव, और टू और एक्स तो टू एक्स के साथ था तो टू अपॉन एक्स। अब यहाँ पे देखिए अगर मैं इस एक्स की वैल्यू अब आराम से निकाल सकता हूँ अगर इसको मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं, है ना। तो देखते हैं इसको हम आराम से निकालते हैं, तो x का मल्टीप्लाई वन के साथ ही हो जाएगा x into one, और फाइव का मल्टीप्लाई टू के साथ तो ये हो जाएगा टेन। तो x की वैल्यू कितनी आ गई मेरे प्यारे बच्चों, टेन आ गई। अब यहाँ पे देखो x की वैल्यू आ चुकी है टेन, तो इन दोनों के रेशियो जो होने वाले थे वो सेम होने वाले थे। तो देखो मैं इसको इस x की जगह यहाँ पे टेन रखता हूँ और देखता हूँ कि रेशियो सेम आ रहे कि नहीं आ रहे। One upon five equals to two upon ten, तो देखिए टू वन जा टू फाइव जा, तो देखो दोनों के रेशियो सेम आ गए कि नहीं आ गए, आ गए ना। तो यही क्या होती है, पहचान होती है किसकी, डायरेक्ट वेरिएशन की यही पहचान है कि रेशियोज हमेशा सेम होंगे। अब एक और मैं एक और क्वेश्चन ले लेता हूँ, let suppose let suppose example second लेता हूँ यहाँ पे और बोलता हूँ कि भाई पेट्रोल है यहाँ पे एक, ठीक है ठीक है, पेट्रोल लीटर्स में, ठीक है, और यहाँ पे let suppose distance है, ठीक है, अगर बारह लीटर पेट्रोल से गाड़ी चलती है दो सौ सोलह किलोमीटर let suppose, तो अट्ठारह लीटर से कितना चलेगा। अब भाई पता है मुझे बारह लीटर से दो सौ सोलह किलोमीटर चल रहा है, तो अट्ठारह से तो दो सौ सोलह से ज़्यादा ही चलेगा, राइट। तो ये किसका केस है, ये है डायरेक्ट वेरिएशन का केस, ठीक है। अब डायरेक्ट वेरिएशन का केस है तो देखो पेट्रोल और डिस्टेंस और पेट्रोल और डिस्टेंस, तो पेट्रोल कितना है मेरे पे ट्वेल्व लीटर, डिस्टेंस कितना है टू वन सिक्स, तो इसको मैंने इसके अपॉन में किया इक्वल्स टू पेट्रोल है एटीन, डिस्टेंस है अपॉन एक्स। अब यहां से अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूं तो मेरे पे देखो एक्स की वैल्यू भी आने वाली है। तो यहां से देखिए मैं इसको करता हूं तो ये हो जाएगा twelve into x equals to eighteen into two one six, right. अब यहां से मैं इसको फर्दर सॉल्व करता हूं तो जो x की वैल्यू होने वाली है वो हो जाएगी eighteen into two one six upon twelve, right. अब यहां से मैं इसको कैंसिल आउट करता हूं तो ट्वेल्व एटीन जो हो जाएगा टू वन सिक्स और एटीन इंटू एटीन होता है थ्री ट्वेंटी फोर किलोमीटर्स। अब यहाँ पे देखिए x की वैल्यू मेरी आ चुकी है। अब मैं यहाँ पे अगर twelve upon two one six करूँ equals to eighteen upon x की वैल्यू थी थ्री टू फोर, तो अगर मैं यहाँ से इसको कट करूंगा तो ये दोनों के सेम रेशियो आएंगे। अगर आप इसको करोगे तो देखो ऑब्वियस सी बात है कि भाई लेफ्ट हैंड साइड जो होने वाला है वो मेरा राइट हैंड साइड के होने वाला है। तो ठीक है, ऐसे ही मैं इसको पहचान सकता हूँ कि भाई कौन डायरेक्ट वेरिएशन वाले क्वेश्चन है और कौन सा इनवर्स वाला है। डायरेक्ट वेरिएशन में रेशियो सेम आते हैं, बस ये याद रखना। और ऐसे ही आपके टीचर जो है ना वो आपको बहुत टफ टफ क्वेश्चन भी इसमें देते हैं, जो कि अगर आपको सारी प्रॉपर्टीज और सारी चीज़ें आपको पता है बहुत अच्छे से तो आप आ, इसमें टीचर के झांसे में नहीं आएंगे, है ना। चलो नेक्स्ट वाला देखते हैं इस पे अब। तो बच्चों अब जो क्वेश्चन आने वाला है, देखिए यहाँ पे ऐसा एग्जांपल मैंने आपको बताया कि भाई यहाँ पे आपको ऐसा बॉक्स दे दिया जाएगा और बोला जाएगा भाई ए निकालो, बी निकालो और सी निकालो। और यहाँ पे इस क्वेश्चन में एक चीज और गिवन होगी आपको कि जो एक्स और वाई होगा ना वो डायरेक्ट वेरी डायरेक्टली होगा, है ना, है ना, डायरेक्ट वेरिएशन में होगा वो। तो आपको पहले से क्वेश्चन में बोल देगा कि भाई ये डायरेक्टली कर रहा है वेरी और ये इनडायरेक्टली कर रहा है, है ना। तो यहाँ पे देखिए डायरेक्टली कर रहा है, तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, डायरेक्ट वेरिएशन का केस है। अब डायरेक्ट वेरिएशन के केस में मैंने आपको एक चीज बताई थी कि जो रेशियो होते हैं वो सेम होते हैं, ठीक है, सेम रेशियो होते हैं। अब यहाँ पे देखिए x upon Y, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ five upon ten equals to, अब वेरी करेगा सेम रेशियो होने चाहिए, तो ये हो जाएगा a upon sixteen. अब मैं यहाँ पे ऐसे कर सकता हूँ इसको, तो यहाँ से मेरे पे a आ जाएगा बहुत अच्छे से, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ से इसको करता हूँ फाइव वन जा फाइव टू जा, ठीक है, तो ये हो जाएगा देखो one upon two equals to A upon sixteen. तो आप डायरेक्टली यहाँ से भी इसको काट सकते हो या फिर आप इस सिक्सटीन को इधर ले जा लो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं। तो ए हो जाएगा सिक्सटीन अपॉन टू, तो ए की वैल्यू देखो यहाँ पे आ गई कितनी, एट। तो यहाँ से मेरे को एट पता चल गया। ऐसे सिमिलरली मैं इसको इसके साथ भी कंपेयर करता हूँ क्योंकि सेम रेशियो है सबके, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं इससे करूँ या इससे करूँ, किसी से भी कर सकता हूँ। तो ये हो जाएगा five upon ten equals to B upon forty eight, right, B upon forty eight. तो बस मैं क्या करता हूँ, इसको इधर शिफ्ट करता हूँ, तो b की वैल्यू देखो कितने आ जाने वाली है, यहाँ पे देख लेते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो ये इधर आ जाएगा, ये इधर आ जाएगा, ठीक है, ऐसे कर कर तो ये हो जाएगा five into forty eight equals to B into ten, right. अब ये ये b into ten cross multiply हो गया, तो ये इसको मैं यहीं पे छोड़ देता हूँ, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, इसको हटा के यहीं पे रख दो। तो b मुझे b निकालना था ना बेसिकली, तो ये हो जाएगा फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, और ये हो जाएगा टू टू जा टू फोर जा, तो b की वैल्यू आ गई मेरे प्यारे बच्चों ट्वेंटी फोर। सिमिलरली ऐसी मुझे c भी निकालना है, तो देखो यहाँ पे लिख सकता हूँ five upon ten equals to forty two upon C, right. अब इसको भी मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, तो ये हो जाएगा देखो c into five equals to forty two into ten, ठीक है। अब ये फाइव जो है इसको मैं यहाँ नीचे शिफ्ट कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा c equals to forty two into ten upon five, तो ये हो जाएगा टू, और ये हो जाएगा c की वैल्यू हो जाएगी एटी फोर। तो देखिए ऐसे ही कितने इजी क्वेश्चन होते हैं डायरेक्ट वेरिएशन में, है ना। ऐसी एक दो क्वेश्चंस और देख लेते हैं, फिर हम इनवर्स में चलेंगे। तो बच्चों एक क्वेश्चन ऐसा भी आ जाता है कि भाई बताओ कि ये वेरी डायरेक्टली कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो देखो अगर इन सब का रेशियो सेम है तो यस ये क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली वेरी कर रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं फाइव वन जा फाइव टू जा वन अपॉइंट टू आ गया। इस पे देखते हैं सिक्स वन जा सिक्स टू जा ट्वेल्व, ठीक है, एट वन जा एट टू जा सिक्सटीन। तो देखो सब में one upon two one upon two one upon two, तो यस ये वेरी करेंगे डायरेक्टली, राइट। तो ये क्या है, डायरेक्ट वेरिएशन का केस होगा, सिंपल एज that, है ना। तो इसमें कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत ही इजी तरीका है करने का। तो ऐसे ही क्वेश्चन आने वाले हैं कि भाई एक पेन इतने रुपए का है तो भाई दस पेन कितने रुपए के होंगे। तो ये सीधे सीधे डायरेक्ट वेरिएशन का केस है। इसमें आपको क्या करना है, जो पहली क्वांटिटी है अपॉन दूसरी क्वांटिटी, आप पहली क्वांटिटी अपॉन वो जो उसका प्राइस है इक्वल्स टू लगाओगे, फिर जो उसका पेन है अपॉन क्या कर दोगे उसका कॉस्ट। तो सिंपल है ये, और कुछ इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, बहुत ही इजी है। और जब हम इसका चैप्टर करेंगे ना तो और मज़े में इसको बहुत अच्छे से समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो अब हम करते हैं इनवर्स वेरिएशन का केस। तो बच्चों अब हम करने वाले हैं इनवर्स वेरिएशन। अब ये इनवर्स वेरिएशन होता क्या है, सबसे पहले मैं इसका स्टेटमेंट यहाँ पे लिख लेता हूँ। If the increase in one quantity cause the decrease in the other quantity, right। अब यहां पे समझने वाली बात है, ठीक है, इसको मैं अगर सिंपल भाषा में अगर आपको बताऊं कि यहाँ पे यार कोई भी चीज, अगर कोई भी एक क्वांटिटी इंक्रीज हो रही है तो दूसरी क्वांटिटी क्या होगी, उसकी डिक्रीज हो जाएगी। और यहाँ पे मैं इसको क्या बोल सकता हूं, और वाइस वर्सा। मींस अगर if the decrease in one quantity, क्यों लिख देता हूं मैं यहाँ पे ना, quantity causes cause the increase in another या अदर क्वांटिटी। अब यहां पे क्या है कि भाई अगर कोई भी चीज बढ़ रही है तो दूसरी चीज घटेगी, और अगर कोई चीज घट रही है तो दूसरी चीज बढ़ेगी। इसी को क्या बोलते हैं भाई, इसी को बोलते हैं इनवर्स वेरिएशन, राइट। इसी को क्या बोला जाता है, इनवर्स वेरिएशन। अब यहां पे देखिए मैं आपको एक बेस्ट बेस्ट एग्जांपल देने वाला हूं और एग्जांपल से मैं आपको बहुत अच्छे से इसको क्लियर करवा देता हूं, ठीक है। अब यहां पे देखिए अगर टू मैन है, अगर मैं यहाँ पे बोलता हूं यहाँ पे मैन है, ठीक है, मैन है और यहाँ पे वर्क है, ठीक है। अगर दो मैन दो मैन किसी काम को चार दिन में करते हैं, कितने दिन में, चार दिन में कंप्लीट करते हैं। कोई दो मैन चार दिन में वर्क कंप्लीट कर रहे हैं, तो भाई चार मैन कितने दिन में करेंगे। अब इस केस पे इस केस पे क्या होता है, ये सबसे पहले देखो कि भाई ये डायरेक्ट है कि इनवर्स है। अब ये इनवर्स है, ऑब्वियस सी बात है भाई, दो मैन अगर चार दिन में करते हैं तो अगर मैं ज्यादा मैनों को ले आऊंगा तो ऑब्वियस सी बात है वो जो काम है वो कम दिन में कर देंगे, ठीक है। तो ज्यादा मैन काम कम। तो इस केस में क्या होता है, देखो ये है इनवर्स का केस। अब डायरेक्ट वेरिएशन में हम क्या कर रहे थे, डायरेक्ट वेरिएशन में हम कर रहे थे सेम रेशियो, क्या कर रहे थे, सेम रेशियो कर रहे थे। पर यहां पे ये क्या है, यहां पे सेम रेशियो थोड़ी ना होगा, ये तो इनवर्स का केस है, ये इनवर्स वेरिएशन का केस है। तो इनवर्स वेरिएशन में आपको करना क्या है, देखिए मैन एंड वर्क, ठीक है। तो यहां पे हम क्या करने वाले हैं, टू इंटू फोर में यहाँ पे, वहां पे हम क्या कर रहे थे, डायरेक्ट में हम सेम रेशियो रख रहे थे, रेशियो में कर रहे थे, अपॉन में रख रहे थे। पर यहां पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, की पॉइंट है ये ये है बच्चों इनवर्स का मल्टीप्लाई करना होता है। तो भाई मैन इंटू वर्क क्या इक्वल्स टू, यहाँ पे चार मैन, यहाँ पे वर्क एक्स, तो फोर इंटू एक्स। तो इस केस में हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं। क्या करते हैं हम, इनवर्स में मल्टीप्लाई करते हैं। तो देखो फोर टू जा एट, equals to four into x. अब ये फोर यहाँ पे मल्टीप्लाई में नीचे आके डिवाइड में हो जाएगा, तो eight upon four equals to x। तो यहाँ पे कटेगा तो कितना आ जाएगा x की वैल्यू टू। मतलब देखो अगर दो मैन चार दिन में करते हैं, ठीक है, डेज है ये वर्क चार दिन में कर रहे हैं, तो भाई चार मैन कितने दिन में करेंगे, ये कितने दिन में कर देंगे, दो दिन में, है ना। वर्क और डेज, यहाँ पे मैं डेज लिख देता हूँ, ठीक है। ऐसे ही देखो कितना इजी हो गया, तो आपको समझ में आ गया होगा भाई इनवर्स का केस क्या है। इनवर्स में क्या होता है, मल्टीप्लाई करता हूं मैं दोनों क्वांटिटीज को, है ना, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इनवर्स में क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है। सबसे पहले तो आपको पहचानना है कि यार ये इनवर्स है कि DIIRECT है। ऐसे ही मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। Let suppose यहाँ पे एक बॉक्स है, ठीक है, ऐसे मैंने बॉक्स बनाया और let suppose यहाँ पे P और Q है। अब मैं यहाँ पे क्वेश्चन बोलता हूँ कि जो P and Q है, ठीक है, ये जो P and Q है ये वेरी इनडायरेक्टली है, ठीक है, वेरी, ये क्या है, इनवर्सली, इनडायरेक्टली कह रहा हूँ, इनवर्सली, ठीक है। अब यहाँ पे मैं कुछ क्वेश्चंस देता हूँ। Let suppose eight two point five, यहाँ पे टू अपॉन एक्स, ठीक है, यहाँ पे y upon five, एक और बॉक्स बना देता हूँ, और यहाँ पे टेन अपॉन जेड, राइट। अब यहाँ पे मुझे ये पता करना है कि भाई यहाँ पे मुझे सबसे पहले निकालनी x, y और z की वैल्यू, राइट। और यहाँ पे ये क्या बोल रहा है, ये पहले ही मुझे बोल रहा है कि वेरी इनवर्सली है, तो इनवर्सली है तो मैं मल्टीप्लाई करूंगा भाई। तो ये क्या करने वाला हूं मैं, देखिए eight into two point five equals to two into x, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मेरे पे x की वैल्यू आ जाएगी, तो मैं इसको इसको कट करता हूँ, तो ये कितना हो जाने वाला है, टू फोर जा, पॉइंट हटाया, नीचे जीरो लगा दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगा फाइव टू जा फाइव फाइव जा, इसको काटूंगा टू जा, तो x की वैल्यू कितनी आ गई मेरे पे, सिंपल एज that ten, ठीक है। ऐसी सिमिलरली अब यहाँ पे टू और टेन आ गया, तो देखो two into ten equals to two into ten equals to y into five, तो फाइव से टू, तो y की वैल्यू कितने आ गई मेरे पे, फोर। सिमिलरली ऐसी मैं इस पे भी कर दूंगा, तो देखो टू, यहाँ पे x की वैल्यू टेन थी तो टू इंटू टेन यहाँ पे ही कर देता हूँ solve, two into ten equals to ten into z, ठीक है। तो टेन से टेन कैंसिल आउट, z की वैल्यू आ गई मेरे पे टू। तो देखो कितने सिमिलर, कितने इजी क्वेश्चन हो जाते हैं ये इनवर्स के, अगर आपको पता है कि इनवर्स में करना क्या है। इनवर्स में हम क्या करते हैं, कोई भी दो क्वांटिटीज है उसको मल्टीप्लाई करके इक्वल्स टू दूसरी जो क्वांटिटी है उसका मल्टीप्लाई करके और x और y की वैल्यू जो भी है x y z की वैल्यू हम आराम से निकाल सकते हैं ना। तो ऐसे ही मैं अभी मैंने आपको एक एग्जाम्पल यहाँ पे बताया था, फर्स्ट वाला example, this is my example number second. अब मैं करता हूँ एग्जाम्पल नंबर third, right. ठीक है, अब मैं यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर यहाँ पे थर्ड करने वाला हूँ। लेट सपोज मैं बोल रहा हूँ यहाँ पे मैन है और यहाँ पे डेज है, ठीक है। Let suppose seventy eight man है जो किसी वर्क को कंप्लीट करते हैं वन फोर्टी डेज में, ठीक है। कितने? सेवेंटी एट मैन है जो कि वन फोर्टी डेज में कंप्लीट करते हैं किसी वर्क को, राइट। अब अगर मैं बोलूँ फोर्टी टू मेंस कितने दिन में करेंगे, ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा मैन थे तो वन फोर्टी, देखो भाई यहाँ पे सिंपल लॉजिक देखो, सेवेंटी एट मैन थे जो कि वन फोर्टी दिन में काम कर रहे थे। अब अगर मैंने मैन कम कर दिए तो ऑब्वियस सी बात है डेज बढ़ने वाले हैं। ये देखो मैन कम हो गए तो डेज बढ़ेंगे, राइट। तो ये किसका है, सबसे पहले आपको यही पता करना होता है कि है चीज किस चीज का, ये किसका है, ये कि ये आपको पता चल गया होगा कि किसका है, है ना, ये है इनवर्स का, है ना। तो अब मैं इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई करता हूँ, this this multiply by this, तो ये हो जाएगा seventy eight multiply by one forty equals to forty two multiply by, यहाँ पे कुछ नहीं है तो मैं एक्स डेज लिख देता हूँ एक्स। अब इस फोर्टी टू को मैं यहाँ इधर नीचे शिफ्ट कर दूंगा तो एक्स की मेरे पे वैल्यू आ जाने वाली है, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी मेरे पे seventy eight into one forty upon forty two, और इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाने वाली है मेरे पे टू सिक्सटी डेज। तो आई I hope आपको यहाँ तक तो बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा ये कितना इजी टॉपिक है, राइट। ये बहुत ही इजी टॉपिक है। ऐसे ही मैं एक और एग्जाम्पल यहाँ पे एक और एग्जाम्पल आपके लिए बता देता हूँ। एग्जाम्पल नंबर फोर हम करते हैं, और लेट सपोज मैं बोल रहा हूँ कि भाई यहाँ पे बॉक्सेस बने हुए हैं एक्स वाई, राइट, और यहाँ पे है टू को upon thirty two, four upon sixteen, eight upon eight. तो मुझे ये पता करना है कि भाई ये वेरी कर रहा है इन्वर्सली कि नहीं कर रहा है। तो देखो इन इन सबको मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, two into thirty two equals to four into sixteen equals to eight into eight. तो देखिए ये सबके मल्टीप्लिकेशन सेम आ रहे कि नहीं आ रहे, ठीक है। तो ये देखो ये आ जाएगा सिक्सटी फोर, ये भी सिक्सटी फोर आएगा और ये भी सिक्सटी फोर आएगा। तो देखिए अगर मैं इन दोनों को कंपेयर करता हूँ तो बिल्कुल ये है ना इनवर्स का है, इन दोनों को देखता हूँ तो ये भी इनवर्स का है। तो देखिए कितना इजी है इनवर्स वेरिएशन, राइट। तो बहुत ही इजी है, जब आप क्वेश्चंस करोगे, थोड़ा सा समझोगे इसको तो बहुत मजा आने वाला है इन क्वेश्चनों में, ठीक है। तो हेलो बच्चों, अब हम कराने वाले हैं one of the most important topic of I C S E class eighth, जिसका नाम आपने यहाँ पे देख लिया होगा, TIME AND WORK. अब बच्चों ये इतना इंपॉर्टेंट चैप्टर है कि आपका पीछा ये कभी जिंदगी भर नहीं छोड़ेगा। तो अभी एट्थ पे ही इसको आप खत्म करते हुए चलो, क्योंकि लाइफ लॉन्ग ये आपके काम आने वाला है। आप बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स दोगे आगे लाइफ में, तो ये आपके फ्यूचर में भी बहुत काम आने वाला है। तो अभी ही इस चैप्टर को अच्छे से कर लोगे तो कभी भी जिंदगी में आप आ, इस चैप्टर को भूलने नहीं वाले, ठीक है। जो छोटी क्लास में ही हम बहुत अच्छे से कर लेते हैं ना, तो वो हम जिंदगी भर याद रखते हैं, राइट। तो ये बहुत प्यारा चैप्टर है और इस टॉपिक में इस टॉपिक में मैं आपको बहुत अच्छे से इसको बहुत एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल सहित इसके कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे ताकि आपको पूरी डिटेल में इसको चैप्टर को अच्छे से करना आ जाए, ठीक है। ये टाइम एंड वर्क क्या होता है, देखो टाइम एंड वर्क के क्वेश्चंस बहुत अलग होते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, देखो वन डे वर्क वाला हमें निकालना होता है, जैसे कि अगर ए और बी काम कर रहे हैं तो ठीक है, ये टुगेदर कब काम करेंगे। तो सबसे पहले मैं कुछ इंपॉर्टेंट जो ये है फॉर्मूलेज है वो आप देख लो कि वन डे वर्क कैसे निकलता है। जो वन डे वर्क होता है वो one upon number of days to complete the work, ठीक है। ये आप लिख लीजिए, ठीक है, ये आपकी बुक में भी होगा, तो ये मैंने यहाँ पे लिख रखा है number of days needed to complete the work, ये होता है one upon one day one day's work, ठीक है। और यहाँ पे time required to time required to do the certain work, ये होता है work to be done upon one day work, right. तो ये तीनों जो पॉइंट है आप वीडियो पॉज करके लिख लीजिए और यहाँ से हम आपको क्वेश्चंस करवाता हूँ कि ये कैसे करना है, ठीक है। तो बच्चों अब हम करने वाले हैं एग्जाम्पल नंबर वन, और यहाँ पे एग्जाम्पल नंबर वन ये कहता है कि भाई अगर A can do a work in four days, अगर ए एक काम को चार दिन में करता है, ठीक है, और बी एक काम को छह दिन में करता है, तो in how many days both together can do it, ये कितने दिन में ये दोनों के दोनों मिलके काम कर रही है, ठीक है। तो देखो मैं वन डे वर्क निकालता हूँ, मैंने आपको बताया था टाइम एंड वर्क का फंडा क्या होता है, ठीक है। तो पहले मैं एज वन डे वर्क निकालता हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा एज वन डे वर्क, एक दिन में कितना काम कर सकता है, तो वन अपॉन फोर, ठीक है भाई, कितना A can do a piece of work in four days, right. तो ए का वन डे वर्क हो जाएगा वन अपॉन फोर। सिमिलरली ऐसे ही मुझे बी का भी वन डे वर्क निकालना पड़ेगा, तो B's one day work कितना हो जाएगा मेरे पे वन अपॉन सिक्स, राइट। और बोथ वन डे वर्क, अब दोनों का वन डे वर्क, ठीक है। अब क्या कह रहा है देखो, यहाँ पे ए का वन डे वर्क मैंने निकाल लिया, बी का वन डे वर्क मैंने निकाल लिया, तो अब क्या कह रहा है, how many days both together can do it. अब टुगेदर can do it में मैं क्या करूंगा कि A's one day work plus B's one day work, अब दोनों को अगर मैं एड अप कर दूं तो जैसे कि one upon four plus one upon six, तो दोनों का वन डे वर्क मैं आराम से निकाल सकता हूं। तो यहां से मैं इसका पहले एल सी एम लूंगा, जिसका एल सी एम आएगा मेरे पे ट्वेल्व, फोर थ्री जा होता है ट्वेल्व और सिक्स टू जा ट्वेल्व होता है, राइट। तो ये हो जाएगा मेरे पे कितना, फाइव अपॉन ट्वेल्व। अभी आंसर नहीं आया, ठीक है। अब टुगेदर वर्क क्या हो जाएगा, इसको मैं रेसिप्रोकल कर दूंगा तो ये आ जाएगा मेरे पे टुगेदर कितने दिन में करेंगे, ट्वेल्व अपॉन फाइव डेज में, राइट। तो ये टुगेदर वर्क करेंगे कितने में, टुगेदर वर्क जो होगा इनका वो होगा कितने, ट्वेल्व अपॉन फाइव डेज में। तो देखिए ये कितना इजी क्वेश्चन है कि हमेशा आपको ए और बी का वर्क दिया रहेगा, तो अगर आपको ऐसा कुछ करना है ना, आपको अगर इसका निकालना है कि कितने कब ये काम करेंगे, तो हमेशा याद रखिएगा कि किसी भी चीज का या नाम होगा, ए होगा या कोई भी आपको पर्सन दिए होंगे, तो उसका वन डे वर्क निकालना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। तो टाइम एंड वर्क के जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें हमेशा वन डे वर्क निकाला जाता है, ठीक है। तो ऐसे ही अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन करता हूँ, उससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। बच्चों अब हम करने वाले हैं एग्जाम्पल नंबर सेकंड, और एग्जाम्पल नंबर सेकंड में क्या कह रहा है देखिए बहुत प्यार से कि A and B together can do a piece of work in six two by three days, right. A और बी दोनों, यहाँ पे देखो ए और बी दोनों कितने दिन में काम करते हैं, सिक्स टू बाय थ्री। तो थ्री ये मैं कर सकता हूँ, इसको मैं, ये क्या है मिक्स फ्रैक्शन में, इसको मैं फ्रैक्शन में कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा सिक्स थ्री एटीन नाइनटीन ट्वेंटी, ये हो जाएगा ट्वेंटी अपॉन थ्री डेज में, राइट। ए और B twenty upon three days में काम करते हैं, ठीक है, okay. But B can alone, but B alone can do it in ten days. और जो बी है वो कितने दिन में कर देता है उस काम को, टेन डेज में, राइट, ओके। अब ये क्या कह रहा है, how long will A take to do it alone. अब ये क्या कह रहा है कि कितना देर लग, how long, कितना टाइम लगेगा ए को इसको अलोन काम करने में, ठीक है, अकेले काम करने में ए को कितना टाइम लगेगा। अब यहाँ पे देखिए, अभी यहाँ पे ए और बी का वर्क है, ए और B twenty upon three days में करते हैं, बी अकेला दस दिन में कर रहा है, तो ए कितने दिन में करेगा। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इन सबका वन डे वर्क निकाल लेता हूँ, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे देखो, लेट सपोज मैं एक एग्जांपल यहाँ पे अलग से दे रहा हूँ कि भाई एक आदमी है जो, चलो पहले मैं इसको कर इसको समझा देता हूँ बहुत अच्छे से, फिर उसके मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। तो देखो मैं A plus B one day work, A plus B का वन डे वर्क होगा one upon twenty upon three, तो ये थ्री ऊपर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन ट्वेंटी डेज। ऐसी similarly B's one day work अगर मैं निकालूंगा, ठीक है, तो वो हो जाएगा कितना, one upon ten days, right. अब मुझे क्या निकालना है, ए का वन डे वर्क निकालना है। तो सिमिलर है, देखो कितना इजी है। अगर मैं A plus B's one day work से, तो देखिए बच्चों इसको समझिए कि अगर मैं A plus B's one day work से माइनस कर दूं बीज वन डे वर्क, तो मेरे पे क्या आ जाएगा, ए इसका वन डे वर्क नहीं आ जाएगा, राइट। तो देखिए अगर मैं A plus B one day work से बी का वन डे वर्क माइनस कर दूं तो मेरे पे ए का वन डे वर्क आ जाएगा, राइट। तो बड़ा इजी हो जाएगा। तो देखो ए प्लस बी का वन डे वर्क है थ्री अपॉन ट्वेंटी और ए का वन डे वर्क कितना है, ए का वन डे वर्क है मेरे पे वन अपॉन टेन। तो बस अब मुझे कुछ नहीं करना है, एल सी एम लेना है, माइनस करना है और मेरा आंसर आ जाएगा। तो ये हो जाएगा three minus two which is one upon twenty days और ए का वन डे वर्क आ जाएगा, इसको रेसिप्रोकल कर दूंगा तो ए का वर्क जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा ट्वेंटी डेज, है ना। तो देखिए कितना इजी है ये क्वेश्चन, है ना। ऐसे ही अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो बच्चों ये वाला एग्जाम्पल भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चंस भी बहुत बार पूछे गए हैं कि भाई अगर ए और बी पंद्रह दिन में करते हैं कोई काम, राइट, और बी और सी बीस दिन में करते हैं और C and A thirty days में करते हैं, तो भाई टुगेदर ये कितने दिन में करेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इन सबका वन डे वर्क निकालता हूँ, ठीक है। तो मैं करता हूँ देखो A plus B one day work अगर मैं निकालूं, A A plus B one day work अगर मैं निकालूं तो ये कितने दिन में करते हैं, देखो फिफ्टीन डे में करते थे, तो ये हो जाएगा one upon fifteen days, right. ऐसे सिमिलरली अगर मैं बी और सी निकालूं, B and C is one day work कितना हो जाएगा, ये वन अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा, राइट। और similarly C plus A one day work हो जाएगा कितना, कितना थर्टी डे में, तो ये हो जाएगा वन अपॉन थर्टी, राइट। अब मैं क्या करता हूँ, इन सबको एडअप कर लेता हूँ और इन सब का क्या करना है, टुगेदर वर्क करना है ना, तो मैं इन सबको एडअप कर दूंगा तो ये हो जाएगा देखिए A plus B plus C, और देखिए यहाँ पे ए दो बार है, बी दो बार है, सी दो बार है, तो मैं ऐसा कर सकता हूँ two one plus B one A plus B plus C one day work. तो ये कितना हो जाने वाला है, देखिए मेरे पे हो जाएगा one upon fifteen plus one upon twenty plus one upon thirty, right. और यहाँ पे देखिए ये टू भी है, इसको भूलिएगा मत क्योंकि क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं यहाँ पे। अब मैं अगर एल सी एम लूंगा, क्वेश्चन यहाँ पे इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि बच्चे ना इसको नेग्लेक्ट करते हैं और बिल्कुल जीरो दे देते हैं टीचर मजे में। तो यहाँ पे देखिए मैं क्या करता हूँ, इसका एल सी एम लेता हूँ, तो इसका एल सी एम आने वाला है सिक्सटी, तो ये हो जाएगा वहां पर फोर, ठीक है, थ्री, राइट, और उसके बाद यहाँ पे हो जाएगा ये टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा कितना मेरे पे, आ, इसको मैं सॉल्व करता हूँ four five six seven eight nine, तो ये हो जाएगा नाइन अपॉन सिक्सटी, राइट। मैं इसको काटता हूँ, देखो कट रहा है तो, तो ये हो जाएगा थ्री थ्री जा थ्री टू जा, तो ये हो जाएगा देखो थ्री अपॉन ट्वेंटी। और यहाँ पे क्या था देखो A plus B plus C था ना, और इसके आगे टू भी था, तो ये टू मल्टीप्लाई में, तो ये मैं इक्वल्स टू के राइट हैंड में ले जाऊंगा तो ये हो जाएगा डिवाइड में, तो ये हो जाने वाला है फिर पे देखो two upon three upon forty, sorry three upon forty. और वन डे वर्क मैं इसको अगर रेसिप्रोकल भी तो करना है, तो मेरे पे A plus B plus C one day, A plus B plus C का वर्क क्या हो जाएगा फोर अपॉन थर्टी डेज, तो देखो कितना इजी होते हैं ऐसे क्वेश्चंस, राइट। ऐसे ही मैं अब नेक्स्ट एग्जांपल इसका करने वाला हूँ। तो बच्चों अभी हमने किया था टाइम एंड वर्क वाले क्वेश्चन, है ना, टाइम एंड वर्क वाले। अब यहाँ पे आते हैं पाइप एंड सिस्टम्स वाले क्वेश्चन। मतलब जैसे पानी में जैसे मैं नलका खोलता हूँ, ठीक है, और बाल्टी भर जाती है, तो ऐसे वाले क्वेश्चन बहुत ही अच्छे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, an empty cistern can be filled by two pipes. एक खाली बाल्टी है जो कि दो पाइप से भर रही है, जो कि ए वाला जो पाइप है उसको बारह मिनट में भरता है और बी वाला जो पाइप है उसको सोलह मिनट में भरता है, ठीक है। अब टुगेदर ये कितने देर में, कितने मिनट में ये दोनों भर देंगे, तो बस सिंपल है, जैसे हम वन डे वर्क करते थे वैसे ही यहाँ पे क्या करना है, एज वन मिनट वर्क है ना, एज वन मिनट में कितना भर रहा है, तो ऐसे मैं करूंगा A's fill in one minute, तो यहाँ पे भी मैंने वन अपॉन कितना करना है, जितना मिनट है, राइट। ऐसे ही मैं सिमिलर करूंगा B's fill in one minute, भाई एक मिनट में कितना भर रही है वो, तो एक मिनट में भरेगी वन अपॉन सिक्सटीन, राइट। तो अब मैं क्या करूंगा, टुगेदर वाला जो होगा काम, ठीक है, तो टुगेदर वाला काम क्या होने वाला है, ऑब्वियस सी बात है, इन दोनों को मैं एड अप कर दूंगा, तो one upon twelve plus one upon sixteen, ठीक है। बस मुझे कुछ नहीं करना, अब एल सी एम लेना है, तो इसका एल सी एम आ जाएगा फोर्टी एट, ठीक है, तो ये हो जाएगा फोर प्लस थ्री और ये हो जाएगा सेवन अपॉन फोर्टी एट। तो अब यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इसको रेसिप्रोकल कर दूंगा, तो टुगेदर का जो टाइम होगा वो कितना हो जाएगा, फोर्टी एट अपॉन सेवन। अब इसको आप काट लेना तो उतना मिनट आ जाएगा, ठीक है। इसी पाइप एंड सिस्टम में एक और सिमिलर क्वेश्चन कर लेते हैं। उसमें क्या है कि भाई ऐसा क्वेश्चन करते हैं कि भाई दो पाइप तो भर रहे हैं और एक में उस, उस बाल्टी में छेद हो रखा है तो उससे पानी निकल रहा है, तो ये बाल्टी को कितने मिनट में भर देगा। तो ऐसे क्वेश्चन भी बहुत इजी होते हैं, ठीक है, वो हम देखते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट में। अब आने वाला है हमारा एग्जाम्पल नंबर फाइव, और ये क्या कहता है, यही पाइप एंड सिस्टम के क्वेश्चन है कि भाई ए can fill, ए ए एक पाइप है जो कि फिल करता है एक बाल्टी को बारह मिनट में, वहीं बी एक पाइप है जो कि फिल करता है बाल्टी को सिक्सटीन मिनट में, और सी एक पाइप है, ठीक है, या फिर मैं बोल सकता हूँ बाल्टी में एक होल है जो कि आठ मिनट में उस बाल्टी को पूरा खाली कर देती है। तो इस केस में यहाँ पे देखो ये तो फिल कर रहे हैं, तो जो फिल वाले होंगे, जो फिल कर रहे हैं वो होते हैं ऐड, और जो उसको एम्प्टी कर रहे हैं या उस जो छेद है जो उससे पानी निकल रहा है उस पर होगा नेगेटिव, राइट। तो यहाँ पे देखिए मुझे इसका वन डे वर्क निकालना है, तो वन डे वर्क कह रहा हूँ, सॉरी वन मिनट वर्क है ना, तो A's one minute A's fill one minute, तो एक कितने मिनट में, एक मिनट में कितना फिल हो रहा है, तो वन अपॉइंट ट्वेल्व। ऐसी B's fill in one minute, तो एक मिनट में बी कितना फिल हो रहा है वो होगा वन अपॉइंट सिक्सटीन, राइट। ऐसी सी, अब सी हो रहा है एम्प्टी है ना, तो सी एम T in one minute. तो सी कितना एम्प्टी हो रहा है एक मिनट में, वन अपॉन एट। तो बस मुझे कुछ नहीं करना, अब यहाँ पे एल सी एम लेंगे हम, तो one upon twelve plus one upon sixteen minus one upon eight, similar. और हमने क्या करना है, यहाँ पे एल सी एम लेना, तो वो आएगा फोर्टी एट, यहाँ पे हो जाएगा four plus three minus six, right. तो अब मैं इसको यहाँ पे सॉल्व कर लेता हूँ, तो ये हो जाएगा four five six seven seven minus six which is one upon forty eight. तो ये हो जाएगा रेसिप्रोकल, और टुगेदर जो ये फिल करते हैं एक सिस्टम को वो कितने में हो जाएगा, फोर्टी एट मिनट में। क्या बात है। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत इजी होते हैं, बहुत प्यारे होते हैं पाइप एंड सिस्टम वाले क्वेश्चन, है ना। आ, अब हम करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जैसे कि मैं बोल रहा हूँ कि भाई मैं हमने इतना काम किया, फिर ए ने एक काम किया, फिर बी आधे में छोड़ के चले गया। जो लीव वाले क्वेश्चन होते हैं कि आधे में छोड़ के चल जाना, भाग जाना वाले क्वेश्चन जो होते हैं वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं टीचर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको भी अब हम करवाते हैं। तो बच्चों अब टाइम एंड वर्क के सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो होते हैं, most important question leave the work वाले, है ना। अब यहाँ पे देखिए लीव the work वाले क्वेश्चन कैसे होते हैं कि भाई एक और ए और बी ने दोनों ने एक साथ काम किया, फिर ए ने वो काम आधे दिन में मतलब आधे कुछ टाइम में छोड़ दिया, फिर बी ने उस काम को कंटिन्यू रखा। तो ऐसे वाले क्वेश्चन जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, और इसका एक सबसे ईजीएस्ट तरीका मैं आपको आज बताने वाला हूँ, और उसी से आप करोगे तो बहुत जल्दी क्वेश्चन हो जाने वाले, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोल रहा है क्वेश्चन कि अगर A and B can do the piece of work in forty five days, तो ए और बी, ए कर रहा है देखो फोर्टी फाइव डेज में और बी कर रहा है कितने दिन में, चालीस दिन में रिस्पेक्टिवली, ठीक है। And they begin the work together, इन दोनों ने वर्क टुगेदर स्टार्ट किया, ठीक है। But A leaves some A leaves after some day, तो जो ए था वो उसने काम छोड़ दिया कुछ दिनों बाद, and B finish the remaining work in, और जो बी था उसने रिमेनिंग वर्क फिनिश किया ट्वेंटी थ्री डेज में। तो after how many days did A leave the work, ठीक है। तो ये बड़ा ही इजी क्वेश्चन होते हैं, इसको कैसे करना है देखो मैं आपको अल्टरनेट बताता हूँ इसका। सबसे पहले मैं एक डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ देखो ए और बी ने साथ में काम स्टार्ट किया, ठीक है, ए और बी ने साथ में काम स्टार्ट किया, ठीक है, ये हम इनके काम की जर्नी। और यहाँ पे let suppose इस जगह पे ए ने छोड़ दिया, ए लेफ्ट, और यहाँ से यहाँ तक ये वर्क कंप्लीट करा इसने, और यहाँ से फिर ट्वेंटी थ्री डेज, अब क्या कह रहा है देखो ए लेफ्ट कर दिया तो फिर बी ने finish the remaining work in twenty three days, तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री डेज बी ने ही लगाए होंगे, ठीक है, ए तो छूट गया, तो बी ने फिर ट्वेंटी थ्री डेज और लगाए। अब यहाँ पे जो ये ये यहाँ से यहाँ तक की जो जर्नी है ना, यहाँ से यहाँ तक की जर्नी ए और ए और बी की, जहाँ पे ए लेफ्ट हुआ, ठीक है, तो इस जर्नी को यहाँ से यहाँ तक जो इन्होंने काम किया, ठीक है, तो इसको मैं क्या दे देता हूँ, एक्स दे देता हूँ, एक्स डेज। यहाँ तक मैं क्या कर देता हूँ, एक्स डेज ले लेता हूँ। तो मैं इसको क्या कर देता हूँ, लेट करता हूँ, लेट ए लेफ्ट, that let A left after x days, ठीक है। तो जो ए लेफ्ट हुआ वो एक्स डेज पूरा का पूरा यहाँ से यहाँ तक का पूरा कितना था, एक्स डेज मैंने लेट किया और एक्स डेज के बाद ए ने लेफ्ट कर दिया। तो ये सबसे ईजीएस्ट तरीका है करने का, देखो बहुत प्यार से देखना है इसको। यहाँ से यहाँ तक ए और बी दोनों ने एक्स डेज तक काम किया, ठीक है, और एक्स डेज के बाद ए ने यहाँ पर लेफ्ट कर दिया, <clears throat> ठीक है। तो अब मुझे ए का वर्क निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो ए और बी है, इन दोनों ने यहाँ तक यहाँ तक जो काम किया, ये एक्स डेज तक काम नहीं किया इन्होंने। तो यहाँ से ए और बी की जर्नी देखते हैं हम। तो ए और B worked together for x days. तो देखो ए और बी ने यहाँ तक तो एक्स डेज तक काम किया, दोनों ने साथ मिलकर काम किया बिल्कुल भाईचारे के साथ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ यहाँ इस पॉइंट से ए ने लेफ्ट कर दिया, राइट। अब बहुत बहुत प्यार से देखेगा इस पॉइंट को, ठीक है, बहुत प्यार से देखेगा। जिस पॉइंट पे ए ने लेफ्ट किया, जिस पॉइंट पे ए ने लेफ्ट किया, तो मैं क्या करूंगा यहां से, अब यहां से और यहां तक का जर्नी जो है अब वो सिर्फ बी का ही रहा ना, ठीक है। तो जो बी ने काम किया, बी ने कितना काम किया, बी वर्कड फॉर, अब देखो बी ने कितना काम किया, अब यहां से यहां तक तो कितना काम किया बी ने, ट्वेंटी थ्री डेज, ठीक है। यहां से यहां तक तो बी ने कितना क्या काम किया, ट्वेंटी थ्री डेज। बहुत प्यार से देखना, यहां से इस पॉइंट से यहां तक बी ने ट्वेंटी थ्री डेज काम किया, पर बी ने यहां से यहां तक भी तो एक्स डे काम कर रखा है, यहां से यहां तक तो बी ने एक्स करा है ना काम। तो देखो एक्स प्लस ट्वेंटी थ्री आ जाएगा यहां से यहां तक पूरा, यहां से यहां तक बी का कितना वर्क हुआ, एक्स प्लस ट्वेंटी थ्री। इतना समझ में आया। अब बोल रहा है कि भाई बी का, अब बोल रहा है भाई मुझे कि ए का वर्क निकालो भाई, है ना, ए का बोल रहा है ना, हाँ, ए ने कहाँ पे लेफ्ट किया वर्क। अब यहाँ पे देखिए जो वर्क होता है ना बेसिकली बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट। <clears throat> जो वर्क होता है ना, जो वर्क डन होता है वो हमेशा याद रखना वन होता है। क्या होता है, वन होता है। जैसे कि एग्जांपल लेता हूं मैं परसेंटेज का, ठीक है। अब मेरी परसेंट, अब दो हम, मैं और मेरा एक फ्रेंड है, तो भाई मैंने उसने कंपेयर किया कि भाई तेरी कितनी परसेंट आई, ठीक है। तो उसने बोला कि लेट सपोज मेरी फोर्टी परसेंट आई भाई, ठीक है। एक एक परसेंटेज क्राइटेरिया में जो होता है वो जैसे परसेंटेज होता है, जैसे कि मैं यहाँ पे एक एग्जांपल और अच्छे से बताऊँ आपको कि एक परसेंटेज क्राइटेरिया होता है, जैसे कि वो हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है। अब हंड्रेड परसेंट में से अगर किसी के जैसे इलेक्शन हुआ, इलेक्शन हुआ तो इलेक्शन पूरा हंड्रेड परसेंट पे होगा ना, बिल्कुल होगा कि नहीं होगा, हंड्रेड परसेंट इलेक्शन में होगा। तो अगर किसी के सिक्सटी परसेंट वोट है तो दूसरे के ऑब्वियस सी बात है फोर्टी परसेंट होंगे कि नहीं होंगे। तो वही वर्क डन होता है। वर्क डन क्या होता है, पूरा एक होता है, वन होता है, ठीक है। तो अब मुझे अब निकालना है, अब यहाँ पे देखिए बहुत अच्छे से, तो अब मैं क्या करूँगा, A A plus B work together for x days. तो मैं यहाँ पे करूँगा ए और बी एक्स डेज के लिए वर्क किया, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक ए बी ने एक्स डेज के लिए वर्क किया, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक मैं ए का वर्क निकाल सकता हूँ, ए का वर्क निकाल सकता हूँ यहाँ से यहाँ तक के लिए, बिल्कुल निकाल सकता हूँ। तो देखो ए का वर्क क्या होगा, ए का वर्क यहाँ से यहाँ तक के लिए कितना होगा, देखो ना, तो ये हो जाएगा x upon forty five. देखो x यहाँ से यहाँ तक ए ए ने भी x travel किया, ठीक है, x upon forty five plus अब b का कितना होगा, देखो ये भी b ने ये भी b ने कवर किया और ये भी b ने कवर किया, तो ये हो जाएगा x plus twenty three upon B का वर्क कितना था देखो फोर्टी डेज, तो ये हो जाएगा x plus twenty three upon forty, और इन दोनों का टोटल वर्क कितना होगा वन। तो टोटल वर्क जो होता है वो उससे मैं वन से डिनोट करता हूँ। बस अब मुझे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे x की वैल्यू निकाल देनी है और मेरा आंसर आ जाने वाला है। तो यहाँ पे देखो अब मैं बहुत प्यार से इसका एल सी एम लूंगा, तो एल सी एम इसका कितना हो जाने वाला है थ्री सिक्सटी, ठीक है। <clears throat> तो इसका एल सी एम हो जाएगा थ्री सिक्सटी, ठीक है, ठीक है। तो ये हो जाने वाला है हमारा एल सी एम हो जाएगा थ्री सिक्सटी। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे यहाँ पे एल सी एम लेना है, तो ये हो जाएगा eight x plus four nine या नाइन हो जाएगा nine x plus twenty three equals to one, right. तो अब मैं इसको यहाँ पे फर्दर सॉल्व करता हूँ, तो ये हो जाने वाला है मेरे पे eight x plus eight x plus nine x plus two zero seven equals to, ये थ्री सिक्सटी इधर मैं शिफ्ट कर दूंगा तो ये हो जाएगा थ्री सिक्सटी, राइट। तो अब मैं इसको कर लेता हूँ, तो एट टू सिक्सटीन और seventeen, seventeen x equals to three sixty minus two zero seven, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरे पे one fifty three seventeen x, right. और इस सेवनटीन से मैं इस वन फिफ्टी थ्री को वन फिफ्टी थ्री को काटूंगा तो क्या आ जाएगा नाइन। तो यहाँ से यहाँ तक, तो यहाँ से यहाँ तक की जो जर्नी थी, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की जर्नी थी वो नाइन डेज थी, ठीक है। और फिर यहाँ से यहाँ तक की journey nine plus twenty three, ठीक है। तो अब बोल रहा है कि भाई ए ने कितने दिन में लेफ्ट किया, तो ए ने कितने दिन में लेफ्ट किया भाई, नाइन डेज में लेफ्ट किया होगा। तो देखो कितना इजी क्वेश्चन होते हैं ये, इतने इजी क्वेश्चन है ये, ठीक है। ऐसे ही देखो मैं एक और बार इसको बता दूं बहुत अच्छे से, ठीक है, बहुत अच्छे से मैं इसको एक्सप्लेन कर लेता हूँ तो आपको यहाँ पे पता चल जाने वाला है। तो देखो यहाँ पे मैं एक और बार इसका चार्ट बना देता हूँ कि जैसे कि सिंपल है कि भाई ए और बी ने टुगेदर वर्क किया फॉर यहाँ तक एक्स डेज तक, और फिर यहाँ से ए लेफ्ट हो गया, ए लेफ्ट हो गया, और फिर यहाँ पे बी ने इस काम को कंटिन्यू करा कितने ट्वेंटी थ्री डेज तक। तो यहाँ से यहाँ तक देखो ए का, यहाँ से यहाँ तक ए की कितना, ए का कितना वर्क, ए का कितना डे होगा, ए का कितना होगा, तो यहाँ से यहाँ तक ए ने पूरा कितना था एक्स दिन तक काम किया, तो एक्स अपॉन कितना रहा होगा ए का, एक्स अपॉन फोर्टी फाइव। अब ए ए का डे वन डे वर्क कितना था फोर्टी फाइव था ना, तो यहाँ पर देखो फोर्टी फोर्टी फाइव डेज, तो यहाँ पे मैं कर सकता हूँ x upon forty five. Similarly यहाँ से यहाँ तक बी का कितना था एक्स, और इसने फिर और कितना काम किया ट्वेंटी थ्री, तो एक्स प्लस ट्वेंटी थ्री, तो बी का कितना हो जाएगा x plus twenty three upon forty days तक। और टोटल वर्क जो होता है वो ऑब्वियस सी बात है वन होता है, ये मैंने आपको बताया। तो बस आप इसको सॉल्व कर लोगे तो यहाँ तक की वैल्यू आपको मिल जाएगी जहाँ पे ए लेफ्ट होगा। बहुत ही ईजी क्वेश्चंस होते हैं बच्चों, ये इतने ईजी क्वेश्चंस होते हैं, बस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको, आपको इस पर क्लियर करना होता है, ठीक है।